अब वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन आयम गौरव गुपता इस वन इस एथ लेक्चर ऑन क्लास 12 चैप्टर नंबर 4 और नेम फ़ चैप्टर 4 इस डिटा मिनिन और आज हम इस वीडियो में सॉल करेंगे इच एवरी कोश्चन ओफ दा मिस्रेनियस एक्सरसाइज तो आप इस वीडियो अगें जिदि आप इस चैनल पर नए है और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल गौरव गुपता मेच्स क्लासिस को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज डू लाइक शेरें सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल तो लेक्टर दा लेक्चर यहां कि यहां यहां प्रूफ करना है यूजिंग प्रॉपर्टी ओफ डिटाम मेन अपको जस्ट यह बताना है कि यह जो डिटाम मेन है यह इन-डिपेंडेंट ऑफ थीटा है इसको यह लिए आप एक्सपेंड करते हो तो यहां पर कोई भी थीटा की टॉम्स नहीं रहनी चाहिए यदि ऐसा है तो आप क्या कहोगे से इडिज इंडिपेंडेंडेंट तो छो तो सिंपली आपको क्या करना इसको एकस्पेंड करना है और आपको किसी भी रो में कि एकस्पेंड कर सकते हो तो मैं यहां expand करता हूँ along r1 तो please take a screenshot expanding along r1 तो मैं इसको r1 के along expand कर रहा हूँ सबसे पहले आपको each and every element लिखना होता है x then sin theta then cos theta अब आपको पता है first element is positive second element क्या होता है negative and third element is again positive तो जो first element x जहां भी जिस भी row में है और जिस भी column में उसको cut कर दो ये आपने row cut कर दी ये column cut कर दिया तो आपके पास क्या रहा minus x 1 and x जब हम sin theta देखिए ये first row में है और second column में है तो cut करेंगे तो आपके पास रहेगा sin theta cos theta 1 and x now cut the first row and third column तो आपके पास रहा minus sin theta cos theta minus x or 1 अब इसको solve करते हैं this one is x cross multiply minus x into x minus x square minus 1 into 1 1 minus में sin theta minus sin theta into x means minus x sin theta minus 1 into cos theta cos theta plus cos theta minus 1 into sin theta minus का sin theta minus minus x cos theta तो minus का x तो ये बन जाएगा plus का x cos theta इसको और solve करते हैं ये बन जाएगा minus का x cube minus का x इसकी multiply करिए minus minus positive positive x sin theta square और अब जब इसकी multiply करेंगे negative negative again positive sin theta cos theta cos theta को minus sin theta से multiply करेंगे तो minus का sin theta into cos theta cos को cos से multiply करेंगे तो cos square theta और x as it is अब ध्यान से देखिए यहाँ पे कुछ term cancel out हो रही है कौन सी term cancel out हो रही है यह this यह cancel out हो गई अब आपके पास क्या result रहा मैं यहाँ लिखता हूँ minus का x cube minus का x अब यहाँ देखिए इस term में और यहाँ से दोनों term में क्या common out हो रहा है यहाँ पर x तो जब मैं x common लेता हूँ तो मेरे पास क्या रहा यहाँ पर sin square theta plus यहाँ से cos square theta और आपको पता है sin square theta cos square theta is 1 तो यह क्या बन क्या आपका minus का x cube minus का x plus x because यह हो गया 1 minus का x cube minus का x plus का x again x और minus x cancel out आपके पास क्या answer आगया minus x cube और यह क्या है it is independent of theta तो hence proved आपको सरफ यह ही show करना था जो question है वो determinant क्या है independent of theta तो आपके answer में theta की कोई भी term नहीं है it means question is proved so I hope आपको समझा गया होगा तो please take a screen shot now this one is the question number two without expanding the determinant यहां mention है कि आपको expand नहीं करना prove that this determinant is equal to this determinant की form में आपको represent करना है अब ध्यान से देखिए जब भी हमने determinant के questions को prove किया तो मैंने आपको एक simplest way बदाया कि कोई ना कोई one row या कोई ना कोई one column को identical बनाईए identical बनाने से क्या है वो element common out हो जाता है और वहां पर क्या रह जाता है one one and one तो उसको फिर हम expand करते थे जो rule apply करके तो यहां भी वो ही same to same rule apply करेंगे ध्यान से देखिए यहां पर एक जो column है आपकी c one के सभी element one है इसका मतलब कोई ना कोई जो element है वो common आएगा किसी ना किसी row से या किसी ना किसी column से उसके बाद ही हम इसको prove कर पाएंगे तो यहां देखिए ध्यान से यहां पर b c है it means यहां पर a नहीं है तो मैं इस row को a से multiply करता हूँ तो यह बन जाएगा a b c इसी type से यदि मैं r2 row को b से multiply करूँगा तो यह बन जाएगा a b c again r3 को यदि मैं a c से multiply करता हूँ तो e b c इसका मतलब यह जो a b c आपको third column में same मिल सकता है कब मिल सकता है जब आप r1 को a से multiply करते हो r2 को b से और r3 को c से लेकिन आपको पता है जब multiply करोगे तो आपको divide भी करना होगा yes तो मैं यहां पर वही process apply कर रहा हूँ तो सबसे पहले मैंने क्या करा a b c से multiply कर रहा हूँ और a b c से मैं divide कर रहा हूँ तो ऐसा करने से determinant पे कोई भी effect नहीं होगा तो मैंने determinant को as it is लिखा a square b square c square b c c a and a b आप मैं क्या कर रहा हूँ कि a को multiply कर रहा हूँ किस से first row से b को multiply कर रहा हूँ second row को और c को multiply कर रहा हूँ third row को तो यहां से यह तीनों टरम तो multiply हो गई तो अब क्या रहा मेरे पास one upon में a b c जब मैं यहां r1 को a से multiply कर रहा हूँ तो it becomes a square a cube और यह बन जाएगा a b c यहां b से multiply करने पर b square यह बन जाएगा b cube यह बन जाएगा a b c जब c से multiply करूँ गई c square c cube a b c अब क्या आ रहा है common तो मैं यहां पर common ले लेता हूँ a b c कहां से common ले रहा हूँ third column c3 से तो column c3 से मैं common ले रहा हूँ तो देखे a b c common out हो गया और यह a b c divide में already है तो determinant हमारा क्या है यहां पर a square b square c square और यहां पर है a cube b cube c cube और यहां पर क्या रहा हमारे पास 1 1 1 अब a b c से a b c में cut कर देता हूँ तो यह term मेरे पास क्या आ गई a square b square c square a cube b cube c cube 1 1 1 अब देखे हैं में prove क्या करना है अब देखें यहां पर एक कोलम आपको a square b square c square यह already है a cube b cube c cube यह भी already है और 1 1 1 यह भी है बट इसका जो order है वो change है जो 1 1 1 है वो कहां पर आना चीए फर्स्ट कोलम में जबकि यह है कहां पर थर्ड कोलम में तो मैं यहां पर interchange कर रहा हूँ c1 को interchange किसके साथ कर रहा हूँ में c3 के साथ आपको पता है जब भी आप किसी भी two row या two column को interchange करते हो तो sign of the determinant क्या हो जाता है change तो यहां पर क्या बन जाएगा negative और negative को one लिखो कोई fact नहीं परता या simple negative लिख लो तो भी कोई fact नहीं है तो यह बन जाएगा आपका a square b square sorry अब c3 जो column है वो क्या बन जाएगा c1 तो यह बन जाएगा one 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 और c3 बन जाएगा आपका a square b square c square और c2 पे कोई भी change नहीं होगा a cube b cube c cube बट अब ध्यान से देखी यहां first column तो match कर गया लेकिन second match नहीं करता हूँ इसका मतलब किया हमें again interchange कर देता हूँ किस-किस को c2 को c3 के साथ interchange कर देता हूँ तो यह क्या बन जाएगा मेरा one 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 यह बन जाएगा a square b square c square a cube b cube और c cube अब देखिए फिट से determinant का sign चेंज होगा तो negative फिट से नेगिटिव और यह नेगिटिव नेगिटिव कैंसल आउट होके क्या बन गया positive और यही टर्म आपको क्या करने थी प्रोग तो हैंस प्रोग आई होप आपको समझाया होगा इस वेरी सीमपल तो प्लीज टेका स्क्रीन शॉट और यहां पर आपको कुछ प्रोग नहीं करना जस एक्सपेंड करना है तो मैं किस के लोंग एक्सपेंड कर लेता हूं आरवन बेस्ट रहेगा तो मैं आरवन के अलोंग इसको एक्सपेंड करता हूं एक्सपेंडिंग एलोंग आरवन सबसे पहले सभी अलिमेंट को लिखे लिजिए कोस ओफ अलफा कोस ओफ बीटा इसके बाद सेकिंड अलिमेंट है cos of alpha, sin beta, इसके बाद है, minus के sin alpha, minus के sin alpha, अब देखिए, first sign क्या होता है, positive, negative, second sign क्या होता है, negative, and third sign is positive, positive, negative, negative ही रहेगा, अब देखिए, इस element जहां भी, जिस भी row में हैं, उस row को, और इस column को cut कर दो, it means, यह first row, and first column को cut करेंगे, हमारे पास रहेगा, cos of beta, sin of alpha, sin of beta, zero, cos of alpha, अब first row और second column को cut करो, आपके पास रहेगा, minus का sin beta, sin alpha, cos beta, और zero, and cos alpha, now third, minus sin alpha, first row and third column को cut करा, तो आपके पास क्या रहा, minus का sin beta, sin alpha into cos beta, cos beta, and sin alpha into sin beta, अब आपको just expand करना है, to cross two determinant को, तो यहां देखिए, हम solve करते हैं, यहां, पिक cos of alpha into cos of beta, cos alpha into cos beta, और zero से multiply करेंगे तो result, zero, next है, हमारे पास, minus का cos alpha into sin beta, minus का sin beta into cos alpha, और zero से multiply करेंगे, तो यह zero ही रहेगा, now the next time is minus का sin alpha, multiply करते हैं, sin beta और sin beta, sin square beta, तो यह बन जाएगा, minus का sin alpha into sin square beta, फिर minus cos beta into cos beta, cos square beta, और sin alpha as it is, sin alpha into cos square beta, अब इसको further expand करते हैं, यहां देखिए, cos alpha, cos alpha, तो यह बन जाएगा, cos square alpha, cos beta into cos beta, यह बन जाएगा, cos square beta, अब इसकी multiply करेंगे, sin beta और sin beta यह क्या बन जाएगा, sin square beta, cos alpha, cos alpha, यह बन जाएगा, cos square alpha, और यह negative, और यह negative क्या बन जाएगा, positive, अब यहां देखिए, यहां से sin alpha, यहां से भी sin alpha common out हो रहा है, और minus का sin alpha दोनों में है, तो minus का sin alpha भार लेंगे, तो minus minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, और sin alpha, sin alpha क्या हो जाएगा, sin square alpha, clear हो गया, यहां से negative भी common लिया, और sin alpha भी लिया, तो negative negative positive, sin into sin, sin square, अब आपके पास क्या रहा है, यहां पर bracket में, sin square beta, plus में cos square beta, अब देखिए, यहां से cos square alpha again, common आउट हो रहा है, तो common ले लिजए यहां से भी, cos square alpha को common लेंगे, तो यहां पर हमारे पास रहेगा, cos square beta, plus sin square beta, यहां पर देखिए, sin square alpha अलेड़ी है, और sin square beta, plus cos square beta, यह भी क्या हो गया, वन, इसका मतलब इसका फ़रा और सोल करते हैं, यह भी देखो क्या बन गया, यह भी 1 बन गया, तो यहां से क्या रहा आपके पास, cos square alpha, और यहां से क्या रहा आपके पास, sin square alpha, again, cos square alpha plus sin square alpha, यह भी 1, इसका मतलब आपका अंसर कितना आगया, 1, I hope आपको समझ आए होगा, it's very easy, तो प्लीज टेका स्क्रीन शोट, now, this one is the question number 4, A, B, C are the real numbers, और आपको delta means, इस symbol को क्या करते हैं, delta, तो delta means determinant, आपको determinant given है, और आपको show that करना है, इस determinant का जो result है, इसके base पर आपको यह पता लगाना है, कि A plus B plus C, 0 हो, और A equal to B equal to C हो, तो आपको यह result प्रूव करना है, या तो A plus B plus C result 0 होगा, और A and B and C are equal, तो कैसे प्रूव करेंगे, just do, जैसे आप portion को प्रूव करते आए थे, इन exercise 4.2 में, सबसे पहले हम किसी भी one row, या one column को identical बनाएंगे, कैसे बना सकते हैं, यहां देखिए, कि मैं यहां R1 है, यह R2 है, यह R3, कि मैं R1, R2, R3 add करता हूँ, तो देखो, यहां A plus A2A, B plus B2B, C plus C2C, यहां भी देखिए, A plus A2A, B plus B2B, C plus C2C, मतलब same to same identical element आपका बन रहा है, तो मैं यहां पर सबसे पहले अपलाई क्या करता हूँ, R1 में ही अपलाई कर देता हूँ, R1 plus R2 plus R3, तो मेरा result क्या बन जाएगा, जब मैं इसको add करूँगा, R1, R2, R3, तो सभी component A, B, C, डबल हो जाएंगे, तो मैं इसको लिख सकता हूँ, 2 into A plus B plus C, सेम यहां पर देखो, यहां पर भी double है यह, तो यह भी बन जाएगा, 2 into A plus B plus C, सेम हेर, 2 into A plus B plus C, अब second row as it is, और third row as it is, A plus B, B plus C, B plus C, and C plus A, हमारा next step is क्या था, जो identical element बन गई, उनको common ले लिजे, तो मैं यहां पर क्या करता हूँ, common ले लेता हूँ, क्या common ले लेता हूँ, 2 into A plus B plus C, कहां से common लूँगा, मैं first row से, R1 से, तो मेरे पास result क्या रहा, 2 into A plus B plus C, यहां बन गया मेरा 1, this one is as it is, यहां भी 1, A plus B, B plus C, same here, यहां भी 1, B plus C, और C plus A, अब आपको याद आया, यह 1 कहां पर है, first column में, यह 1, second column में, यह 1, third column में, इसका मतलब, column वाले operation अप्लाई करेंगे, और apply क्या करते थे हैं, आपको याद है, दो ही step होते हैं, C2 में आप क्या करोगे, C2 माइनस C1, और C3 में क्या करोगे, C3 माइनस C1, यहीं operations होते हैं, जब भी आपके 1, 1 बन जाए, अब apply करते हैं, यहां पर मैं लिख रहेता हूं, 2, A plus B plus C, A plus B plus C, अब result देखते हैं, हम apply कर रहे हैं, C2 और C3, इसका मतलब C1 चेंज नहीं होगी, तो C1 क्या हैं आपकी, 1, C plus A, और A plus B, करिए, 1 minus 1, 0, A plus B में से, A plus C माइनस करेंगे, तो क्या रहे जाएगा, हमारे पास, B minus C, B plus C में से माइनस करेंगे, A plus B, B से B cancel out, C minus A, अब C3 माइनस C1, तो 1 minus 1, 0, B plus C में से, C plus A को माइनस करेंगे, तो C से C cancel out, हमारे पास रहेगा, B minus A, C plus A minus A, plus B, A से A cancel out, C minus B, फिर next step क्या होता था, जब कि C P, row या column में, दो element 0 बन जाते हैं, तो उसी के along क्या कर देते हैं, उसको expand, तो मैं यहाँ, along R1, अब आपको यह पता है, जब हम इसको expand करेंगे, यह term तो आपकी exit जएगी, 2 A plus B plus C, और यहाँ देखिए, जब भी आपकी दो element 0 होते है, तो determinant सिरफ, एक की term का solve होता है, तो सबसे पहला element क्या है, यहाँ लिखेंगे हम 1, और second element 0, इससे result 0 ही आएगा, इससे result पहीं क्या आएगा, 0 हैगा, इसका मतलब only यही count होएगा, first row कट कर दो, first column कट कर दो, आपके पास क्या रहा, B minus C, C minus A, B minus A, और C minus B, और remaining क्या रहेगा, आपके 0, 0, क्यों? क्योंकि आपको पता है, यहीं 0 लिखेंगे, और इस row को, इस column को cut करेंगे, ultimately multiply 0 से करना होगा, तो result 0 ही आएगा, इसी ज़िए, थार्ड element 0 है, again multiply करेंगे, तो भी 0, इसका मतलब next, जो two terms आएगी, determinant में, वो क्या आएगी 0, अब हम इसको solve करेंगे, इसके लिए प्लीज टेका screen shot, now solve this, सबसे पहले टर्म हमारी क्या है, 2 into a plus b plus c, और 1 से multiply करेंगे, 2 into 1, तो 2 ही रहेगा, अब इसको expand कर तो, b minus c multiply, c minus b, minus c minus a multiply, b minus a, और इन 0 को आपने remove कर दिया, अब देखें, determinant आपका किसके equal था, पहले 0 की equal था, तो हम आप right and set भी use कर लेते हैं, equal to 0 है, अब इसको solve करते हैं, सबसे पहले में multiply कर लेते हैं इसकी, a plus b plus c, b into c, b c minus c square minus b square plus b c, minus, इसकी multiply कर ये, b c minus a b minus a c plus a square, is equal to 0, 2 into a plus b plus c, अब दियान से देखते हैं, सबसे पहले, b c minus c square minus b square plus b c, minus हैं, sign change कर दो, minus का b c, plus a b plus a c minus a square, is equal to 0, 2 into a plus b plus c, b c से आपका b c cancel out, sorry, plus b c से minus b c cancel out, और कोई term से नहीं cancel out और रही है, तो आपके बस term क्या रहे गए, एक तो b c plus a b, or plus a c, और कौन से term रहे गए आपकी, minus का c square, minus का a square, and minus का b square, is equal to 0, इसमें से मैं negative common ले लेता हूं, और इसको arrange करता हूं, तो क्या term बनता है मेरा, minus का 2, a plus b plus c, a square plus b square plus c square, plus की हो गई, ये minus की, minus का a b, minus का b c, minus का a c, इतना के लिए लोगे आपको, अब जहां से देखिए, अब मैं इस 2 को multiply कर देता हूं, इस 2 को, ऐसा करने से क्यों, क्योंकि आपको prove करना था, a plus b plus c, या तो 0 होना चाहिए, आपको पता है, ये इसका factor अल्रेडी आ चुका, और determinant equal to 0 है, इसका मतलए, या तो ये term equal to 0 होगी, तो पहला part true हो गया, दूसरा आपको prove करना है, कि a equal to b equal to c, तो मैं यहाँ पर क्या prove करूँँगा, पहले a equal to b, b equal to c, और a equal to c, तो तीनों आपस में क्या होते हैंगे, equal, वो equal बनाने के लिए, मैं यहाँ पे छोटा सा concept यूज़ करूँगा, छोटी सी identity यूज़ करूँगा, a minus b का whole square, अब वो कैसे करूँगा, उसके लिए मैं इस 2 को use करूँगा, अब मैं इस 2 को multiply कर रहा हूँ अंदर, ज्यांसे देखिएगा, minus a plus b plus c, this becomes, oh sorry, 2 a square plus 2 b square plus 2 c square, minus के 2 a b minus के 2 b c minus के 2 a c is equal to 0, अब आप सुचे लोगे सारा identity कैसे बनी, अब बनेगी देखो ज्यांसे, minus a plus b plus c, अब मैं 2 a square को a square plus a square लिख सकता हूँ, आपका उगे बिल्कुल लिख सकते हैं, इसी टाइब से b square को भी मैंने b square plus b square लिखा, c square को again c square plus c square, अब यह term as it is, minus के 2 a b minus के 2 b c minus के 2 a c, अब ध्यांसे देखिए, अब मैं यहां पर whole square बना रहा हूँ, minus का a plus b plus c, a square plus b square और minus के 2 a b, यह क्या बन गया आपका, a square plus b square minus का 2 a b, इसका मतलब यह बन गया हमारा a minus b का whole square, plus, अब यहां देखिए, आप मैं b की बात करता हूँ, b square plus c square और minus के 2 b c, तो यह बन गया आपका, b minus c का whole square, अब आपके पास क्या रहा, a square plus c square minus के 2 a c, इसका मतलब यह क्या बन गया, a minus c का whole square, is equal to 0, यहां तक समझा गया आपको, तो please take a screenshot again, अब देखिए, यहां पर, अब इनकी product, किसके equal है, 0 के, तो 0 तभी आ सकता है, या तो यह term 0, क्योंकि यह term 0 बन गई, तो 0 into this, पूरा 0, या यह पूरी term 0 बन गई, तो यह result क्या आएगा, 0 into this, 0, इसका मतलब, यह पूरी term multiply equal to 0, तभी बनेगी, या तो यह term 0 होगी, या यह term 0 होगी, इसका मतलब, it is possible, only if, कब possible होगा, if a plus b plus c, या तो यह 0 होगा, और, a minus b का whole square, plus b minus c का whole square, plus c minus a का whole square, 0 होगा, अब यह 0 होगा, यह तो already proved होगया, यह तो आपको prove करना ही था, अब आपको एक next time भी prove करनी थी, अब देखिए, आपको पता है, यह तीनों का sum, square of sum, sum of squares, आप sum कर रहे हो, और squares का कर रहे हो, और square का मतलब पता है, number positive आता है, तो तभी sum of square is equal to 0 होगा, if each term is 0, तो यह देखो, इन सब का sum जो है, वो 0 है, आपको पता है, किसी भी number का square जो होता है, वो positive होता है, या क्या हो सकता है, 0 हो सकता है, तो जब सभी term आपकी 0 होगी, तभी आपको अंसर क्या मिलेगा, 0 मिलेगा, इसका मतलब क्या है, कि A माइनस B का whole square, यह भी 0 है, and B माइनस C का whole square, यह भी 0 है, also C माइनस A का whole square, यह भी 0 है, अब यह 0 है, इसका क्या मतलब है, A माइनस B इकोल टु जिरो, square root of 0 क्या होता है, 0 यह होता है, और A माइनस B इकोल टु जिरो, इसका मतलब क्या हो गया? A is equal to B हो गया. यहां से क्या निकल गया? B is equal to C और यहां से क्या निकल गया? C is equal to A. तो from these अब यह क्या कहता है? A B के equal है, B C के equal है और A C के भी equal है. इसका मतलब A equal to B equal to C है. और यही आपको second part में प्रूव करना था. तो आपने दोनों part प्रूव कर दिये. यह first प्रूव हो गया और यह आपका second part प्रूव हो गया. I hope आपको समझ आया होगा. It's very easy. तो please take a screenshot. Now this one is the question number 5. Solve करना है आपको this determinant equal to 0 or find out the values of X. Because the question is to find out. Means solve का मतलब क्या होता है? Find out करना होता है. तो आपको यहाँ X की value find out करनी है. तो determinant किसके equal given है? 0. तो step are very similar to as exercise 4.2. आपको वही steps करने हैं. पहला step कि कि किसी भी one row या किसी भी one column को identical बनाईए. त्यान से देखिए. यदि मैं R1, R2, R3 को add करता हूँ. तो यह X, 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 3X, plus A. यहाँ देखो. X, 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 3X, plus A. X, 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 plus A, 3X, plus A. इसका मतलब identical element बन सकते हैं. तो बनाईए इसको apply करते हैं. R1, R1, plus R2, plus R3. करिए apply. apply. क्या बन जाएगा? यह X, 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 3X, plus A. सेम यहाँ पर भी 3X, plus A. यहाँ भी 3X, plus A. अब second row और third row as it is. X, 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 plus A. X, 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 plus A. अब क्या करें? common common out second step. common out. क्या common out लेंगे हम? 3X, plus A. from कहां से? first row से. तो यहाँ क्या रहा हमारे पास? 3X, plus A. common out हो गया? यहाँ पर 1, X, X, यहाँ भी 1, X, X, plus A, X. यहाँ भी 1, X, X, plus A. सेम यहाँ देखो. 1, 1, 1. यह first column, यह second column, यह third column. इसम अप्लाइज तो यहाँ हम अप्लाइज करते हैं, same operation. C2 में क्या करेंगे? C2 minus C1, और C3 में again C3 minus C1. तो करते हैं, यहाँ पर यह 3X plus A as it is. अब C1 पर तो अपना कोई operation अप्लाइज नहीं करा, तो C1 को as it is लिखिए. 1, X, X. अब C2 minus C1, तो 1 minus 1, 0. X plus A minus X, तो A, X minus X, 0. 1 minus 1, 0. X minus X, 0. X plus A minus X, A. अब देखो, यहाँ पर आपकी दो element 0 बन गए, तो इसी के along क्या करेंगे हम? expand, expand along R1. तो यहाँ 3X plus A as it is. सबसे पहले फस्ट element क्या है? 1. इस row को और इस column को कट कर दो. क्या रहेगा आपके बास? A is 0, 0, A. next element is 0. 0 से complete term 0 बन जाएगी and third element is also 0, तो यह भी पूरी 0 बन गई. अब यह 3X plus और यह term equal to क्या आती right hand side? 0. 3X plus A, इसको solve करते हैं A into A, A square, 0 minus 0, 0 जी हो गया, is equal to 0. अब इनकी product equal to 0 है. इसका मतलब यहां तो 3X plus A equal to 0 होगा और A square equal to 0 होगा, लेकिन A is not equal to 0. यह questions में ही given हैं. तो यहां से 3X is equal to minus A, तो X की value आगए आपकी minus A by 3. तो आपको solve for किसके लिए करना था? X तो आपका answer कितना आगया? minus A by 3. I hope आपको समझ आगया होगा. Please take a screenshot. Now this one is the question number 6. Prove that this determinant is equal to 4A square, B square, C square. मतलब multiplication में है यह term. तो step same. सबसे पहले identical बनाने की कोशिश करते हैं. क्या कोई identical terms बन रही है? इसको add करते तो different, इसको add करेंगे, different, इसको add करेंगे, different नहीं बन सकती. तो क्या कोई term common out हो रही है? तो आप सोच रहे होंगे, sir. हाँ, common out हो रही है. कैसे हो रही है? यहाँ से देखिए. मैं इसको तोड़ा सा modify करके लिखता हूँ. इसकेर. इसमें से मैं a common ले लेता हूँ. तो क्या बन जाएगा? यह a plus b. और यह a, b. similarly, यहाँ पर b, c है. यह b square. यहाँ से b common ले लेता हूँ. तो यह बन जाएगा b plus c. सेम यहाँ पर क्या common ले सकता हूँ? c, a plus c. यहाँ पर a, c और यहाँ पर c square. आप सोच रहोंगे इसा ऐसा करने से क्या हुआ? देखी धियां से. यहाँ a, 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 b, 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 c, c, c. इसका मतलब यहाँ से मैं क्या ले ले लेता हूँ? common ले ले लेता हूँ. क्या-क्या common ले ले रहा हूँ? a, b, c. कहां से लिया मैंने? a common लिया? c1 से, c2 से, और फिर c3 से. मैंने a, b, c common लिया तो यह बाहर आ गए. यहाँ से a कम कर दो. तो a, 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 plus b, b. यहाँ से b common लिया तो c, b, b, plus c. यहाँ से c common लिया तो a, plus c, s, और c. तो अब कोई टर्म से बन सकती है? ध्यान से देखिए. जिए हम इसको अब एड़ करें, तो a, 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 2a, b, and b, 2b. इसको एड़ करेंगे तो c, c, 2c, p, b, 2b. इसको एड़ करो a, a, 2a, c, plus c, 2c. इसका मतलब यहाँ पे 2 common आउट हो सकता है. क्योंकि आपको 4b प्रूफ करना है इसलिए मैं क्या करता हूँ? यहाँ से apply करता हूँ. कौन सा operation? r1 में r1 plus r2 plus r3. तो अब यह मेरी term क्या बन जाएगी? यहाँ पर तो a, b, c, as it is. यहाँ पर क्या बन गया? 2a और 2b. इसका मतलब 2a plus b. यहाँ क्या बन जाएगा? 2b plus c. और यहाँ बन जाएगा 2c plus a. अब यह term as it is. a plus b, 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 b plus c. और यहाँ है यहारा a और c. क्या common ले लेते हैं? 2. taking common 2. फ्रोम कहां से common लिया मैंने? r1 से. फर्स्ट रो से. तो 2 बहारा जाएगा तो आपका बन जाएगा 2a, b, c. यह बन जाएगा a plus b, a plus b, b, b plus c, b, b plus c, c plus a, a और c. अब आपको देखना होता है कि maximum entry 0 बने हैं. तो हम किसी भी one column में या किसी भी one row में maximum two entries को 0 बनाएंगे ताकि question को फिर expand कर सके. अब यहाँ देखिए, यहाँ पर 0 बना सकते हैं. इसमें से इसको माइनस कर दीजिए. r1 में r1 माइनस r2 करिए. तो यह बन जाएगा 2a, b, c. r1 माइनस r2 मतलब यह 0. b plus c में से b माइनस करूँगा तो क्या रहेगा? c. c plus a में से a माइनस करूँगा तो क्या रहे जाएगा मिले पास? c. c. और यह term as it is. a plus b, b, a, यह b, यह b plus c, और यह c. c. अब यहाँ पर फिर expand करेंगे. तो please check a screenshot. अब यहाँ देखिए हम और भी 0 बना सकते हैं क्योंकि अभी एक column में हमारा एक element 0 बना है. एक और को बनाने पड़ेगा. यहाँ देखो c और यहाँ भी c है. तो मैं यहाँ पर c को 0 बना सकता हूँ. यह c2 है और यह c3. तो c2 माइनस c3 करके. तो मैं यहाँ apply कर देता हूँ. c2 में c2 माइनस c3. तो this becomes 2 a, b, c. तो c1 हमारा exit जा देगा. 0, a प्लस b, b. अब यहाँ c माइनस c, 0, b माइनस e. और c से c कर जाएगा. क्या रहाँ आपके पास? b. अब 3rd column as it is. अब देखिए, यहाँ 2 0 बन गई. कौन से 0 में? r1 में. तो मैं इसके थूँए expand करता हूँ. expand along r1. this is equal to 2 a, b, c. अब इसको solve करते हैं. first element is 0. अब 0 से multiply करेंगे. डिटेमिन दे 0 ही आएगा. second is again 0. तो यह भी 0 आएगा. अब 3rd one is c. तो यह row कट कर दिया. आपने यह column कट कर दिया. तो आपके पास क्या रहा? a plus b, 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 b minus a, और b. करिए solve इसको. 2 a, b, c, c. अब यह बन जाएगा. इसकी multiply a, b, plus b square, minus, इसकी multiply b into b, b square, minus b into a, a, b. और simplify करिए. 2 a, b, c. c, a, b, plus b square, minus b square, और plus का a, b. अब दियान से देखिए. यहां पर b square तो b square cancel out हो गया. यह रहा हमारे पास 2 a, b, c. c, a, b, और a, b कितना बन गया आपका? 2 a, b. अब सभी multiply में 2 into 2 क्या बन गया? 4. a into a square, b square, और c into c, c square. तो यह बन गया a square, b square, c square. और यही आपकी right-hand side थी. तो hence, probe. तो question क्या हो गया? आपका probe. था यह बिल्कुल simple? तो please take a screenshot. Now, this one is the question number 7. If a inverse is equal to this matrix and b is equal to this matrix और आपको find out करना है a, b inverse. आपको पता है, सबसे पहले a, b inverse का मतलब क्या होता है? properties होती है, कि order change हो जाता है और दोनों का inverse multiply हो जाता है. तो इसका मतलब आपको b inverse को a inverse से multiply करना है. और a inverse आपको already given है. इसका मतलब आपका main step क्या रहेगा? b inverse. तो मैं इसको equation number 1 बना जता हूँ. अब आपको यह दोनों values find out करनी है. inverse find out करने के लिए सबसे पहले आपको क्या find out करना होता है? cofactor matrix. तो मैं यहाँ से start करता हूँ. पहले cofactor ही निकालते हैं. हम बात करते हैं. cofactor b1, 1. इसका मतलब minus 1 की power 1 plus 1. first row और first column को cut कर दो. तो आपके पास क्या मिलेगा? 3, minus 2, 0, 1. और इसको solve करेंगे क्या बन जाएगा? यह बन जाएगा plus का 1. और 3 into 1, 3. और 0 से multiply करेंगे 0. इसका मतलब आपको value मिलेगी plus की 3. now b1, 2. minus 1 की power 1 plus 2. first row और second column को cut करूँ. तो आपके पास मिलेगा minus 1, 0, 0, 1. तो this becomes negative 1. और minus 1 into 1, minus 1 और यह 0. इसका मतलब आपको value मिलेगी plus की 1. b1, 3. minus 1 की power 1 plus 3. first row, third column. first row, third column को cut करा. minus 1, 0, 3, minus 2. solve करते हैं. यह बन जाएगा plus का 1. minus 1 into minus 2, 2. minus 3 into 0, 0. जिसका मतलब आपको value मिली 2. आप find out करते हैं, b2, 1. मतलब minus 1 की power 2 plus 1. second row और first column. second row and first column को cut करेंगे. तो हमारे पास मिलेगा 2, minus 2, minus 2 and 1. तो this becomes negative 1. और यह बन जाएगा 2 into 1, 2, minus. minus 2 और minus 2 कितना हो गया? plus के 4. तो यह बन जाएगा आपका minus का 2, और यह minus का 1, तो plus का 2. अब हम बात करते हैं, b2, 2. minus 1 की power 2 plus 2. इसका मतलब second row and second column को cut करेंगे. second row, second column. तो आपके पास रहा, 1, minus 2, 0, और 1. इसको solve करें, यह बन कि आपका plus का 1, 1 into 1, 1, minus 0. इसका मतलब value क्या मिले आपको? plus की 1. अब भी 2, 3. second row और third column. second row, third column को cut करा 1, 2, 0, minus 2. यह बन कि आपका minus का 1, minus 2, और यह 0, इसका मतलब plus का 2. 2, B, 3, 1, minus 1 की पावर 3, plus 1. मतलब third row and first column. third row, first column को cut करा 2, 3, minus 2, 0. तो यह बन कि आपका plus का 1, यह 0, और minus 6, तो यह बन कि आपको plus का 6. तो values मिले आपको plus की 6. B, 3, 2. minus 1 की पावर 3, plus 2. third row and second column. third row, second column को cut करा 1, minus 1, and minus 2 और 0. तो यह बन जाएगा आपका minus का 1, 1 into 0, 0, minus, minus 1 into minus 2, minus, minus plus 2. तो आपका अंसर आएगा 2. B, 3, 3. minus 1 की पावर 3, plus 3. third row and third column. कट करा 1, minus 1, 2, 3. तो यह बन कि आपका 1, 1 into 3, 3, minus 2 into 1, minus 2. तो plus का 2, आपकी value आगई 5. तो इन सब को factor को matrix में, उनके place पे रखेंगे, तो क्या बन जाएगी? cofactor matrix. तो प्लीज, do that. अब हमने cofactor matrix बना लिए, अब आपको पता है, inverse के लिए सबसे पहले आपको adjoint find out करना है. तो adjoint is what? adjoint of B matrix कैसे निकालते है? जो आपकी cofactor matrix होती है. उसका क्या कर दो? transpose. तो हम यहाँ transpose कर देते हैं, यह first row है, इसको column में convert कर दिया, यह second row है, column में convert कर देजे, third row, column में convert किया. तो यह क्या बन किया? adjoint. अब आपको बता है, inverse का formula क्या होता है? आपको B inverse निकालना है. B inverse is equal to adjoint of B matrix, और upon में B का determinate. तो अब यह आपको determinate निकालना है. B matrix हो लेड़ी है. तो determinate निकालने के लिए इसको expand करना होगा. तो इसको expand करिए along R1. तो सबसे पहले हमारा first element क्या है? 1. First row और first column को cut कर दो. आपके पास 3, minus 2, 0, 1. Second element क्या है? 2. और sign क्या आता है? negative का. Second column और first row को cut कर आप. minus 1, 0, 0, 1. next element is minus का 2, plus का sign आता है. first row, third column को cut करो. minus का 1, 0, 3, minus 2. अब simplify करिए इसको. 3 into 1, 3, minus, minus 2 into 0, 0. minus 1 into 1, minus 1, और ये 0 बन गया. minus के 2, minus, और ये plus का 2, minus 0. इसका मतलब ये 3, ये plus का 2, और ये minus के 4. तो 5 plus, 5 minus 4 क्या हो गया? 1. इसका मतलब डिटर्मिनेंट कितना आगया आपका? B का डिटर्मिनेंट is equal to 1. पुट करिए यहां पर. adjoint आपके पास already है. 3, 1, 2, 2, 1, 2, 6, 2, 5. और डिटर्मिनेंट आया आपका 1. तो इसका मतलब B inverse matrix आपके क्या बन गई? 3, 2, 6, 1, 1, 2, 2, 2, 5. इस वन इस दा B inverse. अब आपको क्या करना है? B inverse और A inverse को multiply करना है. तो please take a screenshot. नव, आपको find out करना है B inverse into A inverse. B inverse already आपने find out कर लिया. 3, 1, 2, 2, 1, 2, 6, 2, 5. multiply A inverse. A inverse आपको already given था. 3, minus 15, 5, minus 1, 6, minus 2, 1, minus 5, 2. आप simple इसकी multiply करेंगे और आपको answer मिल जाएगा. करिए. सबसे पहले हम क्या करते हैं? first row को lock कर देते हैं. property satisfy होती है क्योंकि ये इसका order भी 3 into 3 है. इसका order भी 3 into 3 है. इसका मतल़ ये match कर गया. और आपको resultant matrix किस order की मिलेगी 3 cross 3 की. first row को lock कर दिया और first column से multiply करो. 3 into 3, 9. 2 into minus 15, minus का 30. 6 into 5, plus का 30. second column से करते हैं. 3 into minus 1, minus 3. 2 into 6, 12. 6 into minus 2, minus का 12. third column से करेंगे. 3 into 1, 3. 2 into minus 5, sorry. 2 into minus 5, minus का 10. 6 into 2, 12. अब second row को lock करते हैं. first column से multiply. 1 into 3, 3. 1 into 15, minus का 15. 2 into 5, 10. second column से, 1 into minus 1, minus का 1. 1 into 6, 6. 2 into minus 2, minus का 4. third column से, 1 into 1, 1. 1 into minus 5, minus 5. 2 into 2, 4. अब third row को lock करते हैं. first column से, 2 into 3, 6. 2 into minus 15, minus का 30. and 5 into 5, 25. 2 into minus 1, minus का 2. 2 into 6, 12. and 5 into minus 2, minus का 10. 2 into 1, 2. 2 into minus 5, minus 10. 5 into 2, 10. फर्जर सोल करिए. 30 से 30, cancel out, 9. 10 और 3, 13 में से 15 करेंगे, minus का 2. 25 और 6, 31 में से 30, minus करेंगे, 1. 12 से 12, cancel out, minus का 3. minus 5 और 6, plus का 1. 10 और 12, minus 12, 0. 12 और 3, 15, minus 10, 5, 5, minus 5, 0. और 2. तो चेक करते हैं, अंसर. 9, minus 2, 1, minus 3, 1, 0, 5, 0, 2. येस, अंसर इस अप्सलूटली करेंगे. तो प्लीज टेक अ स्किन शॉट. नाव प्लीज लूक एट दा बोर कोशन नमबर 8. आपको A मेत्रिक्स कीवन है, और आपको वेरिफाई करना है, इन टू पार्ट्स में, फर्स्ट है, एड्जोइंट A मेत्रिक्स का ट्रांस इन्वर्स निकानना है, इस इक्वल टू एड्जोइंट निकानना है, A इन्वर्स का मतलब तो बहुत लेंथी कोशन हो गया, सबसे पहला आपको एड्जोइंट निकानना होगा, फिर वो एक मैट्रिक्स बनेगी, और फिर उसका इन्वर्स निकानना होगा, इसका उन्वर्स सारे सारे स्टेप से फिट से करने पड़ेंगे, तो यहाँ भी वही है, पहले A इन्वर्स फाइंड आट करो, हम स्टेप करेंगे एड्जोइंट निकालते हैं, और एड्जोइंट या इन्वर्स निकानने के लिए देखो, यहाँ भी इन्वर्स, यहाँ भी इन्वर्स, यहाँ भी इन्वर्स, इसका मतलब सबसे पहले हम कोशन क्या स्वोल करते हैं, एंवर्स ही निकाल देते हैं पुरा ताकि पलबर वेलू दुबारे ना निकालने पड़े तो सबसे पहला step क्या होता है इंवर्स निकालने के लिए determinant तो पहले हम determinant निकालते हैं a determinant तो मैं इसको expand कर देता हूं expand along r1 तो यहां क्या आजाएगा first element 1 है, first row और first column को cut करा 3, 1, 1, 5 second element minus 2 है और यहां sign क्या आता है negative, अब इस row को cut कर ये और column को cut कर ये minus 2, 1, 1, 5 फिर 1 है row first और column 3 को cut करेंगे minus 2, 1, 3, 1 solve करते हैं इसको 3 into 5, 15 minus 1 minus minus plus 2 minus का 10, minus का 5 plus का 1 minus का 2, minus का 3 ये बन गया आपका 14 ये minus का 15 into 2 minus का 30 और minus का 5 तो ये बन गया आपका 16 or 5 minus के 21 which is not equal to 0 चेक करते हैं कि value ठीक आई है ये गलत आई है please wait a minute कहां गलती करी है हमने element आपका 1, minus 2, 1 minus 2, 3, 1 1, 1, 5 तो value हमारी 14 बन गई ये कितनी बनी second column हम first रोगो कर, minus 2, 1 1, 5, minus 2 into 5, minus के 10 sorry, यहाँ पर रिकलती है 1 into 1 क्या बनेगा आपका, 1 बनेगा तो ये result क्या बन गया आपका minus के 11 into 2, minus के 22 22 और ये minus के 5 तो 22 और 5, 27 तो 27 में से 14 minus करेंगे minus का 13 और ये आपका 0 के equal नहीं है, इसका मतलब क्या है A is non-singular matrix और आपको पाता है singular matrix का inverse exist करता है तो इसका मतलब A inverse exist आप क्या निकालते हैं, co-factor co-factor निकालने आपको आते हैं 2-3 co-factor मैं निकालू हूँ है remaining आपको निकालने हैं तो हम निकालते हैं, co-factor सबसे पहले A11 का minus 1 की power 1 plus 1 first row और first column को cut करा 3, 1, 1, 5 तो ये बन गया आपका 1 5 into 3, 15 minus 1 result क्या बना 14 आपको factor A12 की बात करेंगे तो minus 1 की power 1 plus 2 first row, second column को cut करो minus का 2, 1, 1, 5 तो ये बन गया minus का 1 minus का 10, minus का 1 तो ये बन गया आपका plus का 11 similarly आप सभी find out करिए मैं directly result लिख हूँँआ तो please take a screenshot आपने compare कर लिजिए जो आपने cofactors निकाले है तो cofactors आपके ये आएंगे, हमने दो cofactors निकाले, remaining cofactors are this, अब आपको पताईए तो cofactors निकला है, आपको क्या चाहिए? adjoint, तो मैं यहाँ पे adjoint निकाल लेता हूँ, adjoint क्या होता है? cofactors matrix का transpose तो इसका मतलब इसका transpose करेंगे, तो result क्या रहेगा? first row, change कर दो kolom में 14, 11, minus 5 second row, 11, 4, minus 3, third row minus 5, minus 3 and minus 1 इसका मतलब adjoint of a आपका निकल गया, अब आपको इसको fit से inverse निकालना है, अब fit से inverse निकालना है, तो यह तो काफि fit typical हो जाएगा, तो मैं इसको let माल लेता हूँ, मैंने इस matrix को कौन कौन सी matrix है, हमारे पास कोई नहीं है, मैं इसको let कर लेता हूँ B matrix मैंने इसको क्या let कर लिया? adjoint of a, जो matrix बनी है, इसको मैंने b let कर लिया, इसका मतलब यह जो मेरे पास matrix बन गई यह matrix मेरी b आ गई, इसी तरह से आपको पता है, यहाँ adjoint निकालना है a inverse का, तो इसका मतलब यह भी small करके क्या बनेगी? एक matrix बनेगी, तो मैं इसको भी let कर लूँगा, a inverse को मैं let कर लेता हूँ c matrix, तो पहले मेरी b matrix निकल गई, अब मैं c matrix निकालता हूँ, तो इसके लिए मुझे inverse निकालना होगा, और यह inverse क्या होता है? adjoint matrix का divide by determinant adjoint आप अल्रेड़ी निकाल चुके हूँ, और determinant कितना आए था? माइनस का 13 इसका मतलब 14, 11 माइनस 5 11, 4, माइनस 3 माइनस 5 माइनस 3, माइनस 1 और इसको divide कर दिया, हमने माइनस 13 से तो अब माइनस 13 से divide करूँगा, तो result क्या बन जाएगा मेरे पास ये 14 अपोन में 13 sign negative माइनस के 11 अपोन में 13 और यह plus का हो जाएगा 5 अपोन में 13 यह 11 अपोन में 13 4 अपोन में माइनस का 13 माइनस माइनस कर जाएगा, 3 अपोन में 13 5 अपोन में 13 3 अपोन में 13 और 1 अपोन में 13 तो देखो, माइनस का 14 बाई 13 माइनस का 11 बाई 13 और यह plus का हो जाएगा, यह भी प्लस का है तो यह माइनस का हो जाएगा यह प्रस का है तो यह माइनस का हो गया, यह माइनस का है तो प्लस, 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 सभी को 13 से डिवाइड कर दिया, तो यह मेरा क्या निकल गया, A inverse, और A inverse को मैंने लेट क्या करा है, एक another matrix C, इसका मतलब आपके पास क्या आ गई, B matrix आ गई, और B matrix का आपको क्या निकलना है, inverse और आपके पास A inverse मतलब C matrix आ गई, और C matrix का क्या निकलना है, adjoint का मतलब आपको इस matrix का तो क्या निकलना है, हमें, find करना है, inverse, और इस matrix का क्या find out करना है, हमें, adjoint, तो please take a screenshot, आप इसी के क्या करिए, सबसे पहले B के जो आपका है, इसके cofactors निकालते हैं, और फिर इसके cofactors निकालिए, so please do it yourself, इसके cofactors और इसके cofactors निकालिए, now, अब आपको पता है, cofactors भी निकालना है, क्योंकि इसका inverse भी निकालना है, तो पहले मैं दोनों का determinant निकाल लेता हूँ, B matrix का determinant, expand किसके along कर रहा हूँ, R1 के कर रहा हूँ, तो first element मेरा 14 है, first row and second column को cut करा, 4, minus 3, minus 3, and minus 1, second element 11, sign आता है negative का, first row, second column को cut करो, 11, minus 5, minus 3, minus 1, third element है, minus 5, row cut करिए first, और column cut करिए third, 11, minus 5, 4, minus 3, solve करिए इसको, यह बन जाएगा, आपका 14, minus का 4, और minus के 9, minus के 11, minus के 11, और यह बन जाएगा, minus के 5, 3 जा 15, minus के 5, minus के 33, और plus के 5, 4 जा 20, यह बन जाएगा 14, 9, और 4, 13, minus के 11, और यह बन गया, minus का 26, minus के 5, minus के 13, 15, तो 14, 3 जा 42, के 4, 4 कितना बन गया, 182, negative, negative, positive, 11, 6 जा 66, 22 और 6, 28, minus, minus, plus, 16, 13, 5 जा 65, अब देखिए, minus का 182, और 6, और 5, 11, 6, और 8, 14, और 15, और 3, 11, minus 2, is 9, 14, minus 8, 6, और 2, minus 1, 1, इसका मतलब आ गया, 169, जो 0 के equal नहीं है, इसका मतलब B inverse क्या करेगा, exist करेगा, अब ऐसे ही आपको C का determinant निकालना है, तो C determinant निकालते हैं, फर्स्ट एलिमेंट क्या है आपका, minus का 14 by 13, फर्स्ट रो और फर्स्ट कोलम को कट कर दो, क्या रहाँ के पास, minus 4 by 13, 3 by 13, 3 by 13, और 1 by 13, second element क्या है, minus का, और second element negative, negative क्या हो जाएगा, positive 11 by 13, फर्स्ट रो और सेकेंड कोलम को कट करेंगे, तो यह जाएगा minus के 11 by 13, 5 by 13, और यह बन जाएगा 3 by 13, और यह बन जाएगा 1 by 13, यह बन जाएगा, अब पलस में क्या आता है आपका, third element, third element क्या है, आपका 5 by 3, पलस के 5 by 3, first row और third कोलम को कट कर दो, आपके पास क्या रह जाएगा, यह, तो मैं इसको रप कर जेता हूँ, यहां से, तो हमारे पास क्या रहा, minus के 11 by 13, 5 by 13, minus के 4 by 13, और 3 by 13, अब आपको इसको expand करना है, minus के 14 by 13, चलिए मैं solve करता हूँ इसको, तो please take a screenshot, now please look at the board, आपने solve किया, आप देखें, minus के 14 by 13, as it is, minus 4 by 13 के multiply, 1 by 13 से करेंगे, तो minus 4 into 1, minus 4, 13 into 13 के तना बन गया, 169, फिर minus cross multiply, 3 into 3, 9, और 13 into 13, 169, similarly आपने इसको करा, इसको करा, यह item बन गई आपकी, पिर हमने क्या करा, दोनों का base same है, तो उपर item add हो गई, 9, 4, 13, इसी time से यह हो गया, 26, यह हो गया, आपका minus का 13, अब मैंने देखो, 13 से 13 कट करा, तो minus, minus क्या हो गया, plus, 14 into 1, 14, और 13 से 13 कट चुका, तो रह गया, आपके पास, 169, 13 की टेबल से कट करा, 26 को minus 2 पे, तो 11 into 2, minus 22, और 169 as it is, 13 से 13 कैंसल आउट, minus 5, अपोन में 169, LCM ले लिए 169, तो यह कितना बन गया, minus का 13, अपोन में 169, 13 की टेबल से कट कर दिया, minus के 1 by 13, और जो आपकी 0 नहीं आया, इसका मतलब क्या है, C is non-singular matrix, तो C inverse क्या होगा, हमारा exist होगा, अब आप खुद ही निकालना है, B के cofactor और C के cofactor, मैं यहाँ लिख दूँआ, आप अपने cofactor को match कर सकते हो, तो प्लीज टेक आ स्क्रीन शोट, आप अपने चेक कर लिजए, cofactor सापके B matrix के यह आये है, और perfected C matrix के आपके EI है, अब आपको दोनोर साइड में क्या चाहिए, inverse find out करना है, क्योंकि first part और second part हम simultaneously solve कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, adjoint, adjoint क्या होता है, जो matrix BI है, उसका क्या कर दो, transpose, transpose करेंगे तो first row आपकी बन जाएगी, column में minus 13, 26, minus ke 13, second row 26, minus ke 39, minus ke 13, and third one row is minus ke 13, minus ke 13, minus ke 65, अब आपको inverse में find out करना था, तो B inverse क्या होगा, adjoint of B, और divided में determinant of B, इसका मतलब adjoint तो आपके पास already आ चुका, अब इसको आपको किस से divide करना है, determinant of B, और B का determinant अभी निकाला कितना आया था result, 169, तो जब हम इसको 169 से divide करेंगे, तो result क्या बन जाएगा आपके पास, ये से cut करोगे तो, 13 आप common ही ले लिए, जिन सब में से 13 common लेंगे तो क्या आजाएगा, 13 बहार आजाएगा, divide by ये 169 already है, तो यहां क्या रह जाएगा आपका minus का 1, 1, 2, minus 1, 2, minus 3, minus 1, minus 1, minus 1, minus 5, 13 के table से cut कर दोगे तो 1 by 13, minus 1, 2, minus 1, 2, minus 3, minus 1, minus 1, minus 1, minus 5, this is your B inverse, अब आपको और क्या find out करना था, यहां से C inverse भी जाएगा आपको, तो सबसे पहले मैं adjoint of C निकाल लेता हूँ, यहां से, C, I, J, जो matrix से इसका transpose कर दो, क्या बन जाएगा ये, first row, minus 1 by 13, 2 by 13, minus 1 by 13, second row, 2 by 13, minus 3 by 13, minus 1 by 13, minus 1 by 13, minus 1 by 13, minus 5 by 13, और inverse निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, C inverse is what, adjoint of C, और divide में C का determinant, और अभी अपने C का determinant निकाला कितना result आए था हमारा, adjoint तो अलड़ी यही आए, आप एक step में अलग से लिखेंगे adjoint, और फिर divide करेंगे C का determinant, और C का determinant हमारा आए था, minus के 1 by 13, इसका मतलब 13 सब की table से है, तो 13 से 13 कर जाएगा, और 7 की साथ negative है, तो सभी का sign change हो दाएगा, तो आपके पास C है क्या बन जाएगा, 1, minus 2, 1, minus 2, 3, 1, 1, 1, 5, यह result क्या आगया, आपका C inverse, तो I hope आपको यहां तक clear हो गया होगा, हमने सभी factor निकाल लिए, अब prove करेंगे आप, प्लिस टेका screen shot, नाओ, जो हमें prove करना था, प्रूव में क्या था हमारा, adjoint of A inverse is equal to adjoint A inverse, आपको पता है, adjoint of A को हमने क्या let किया था, let किया था B, इसका मतलब यह side क्या बन गई है मेरी, B inverse is equal to adjoint, और A inverse को मैंने यहां पर let क्या करा था, C, इसका मतलब adjoint of C, तो यहां देखो B inverse, आपके पास B inverse यह रहा, 1 by 13 minus 1, 2 minus 1, 2 minus 3 minus 1, minus 1 minus 1 minus 5 is equal to, और adjoint अपना चेक करीए, जो पिछले step में हमने adjoint निकाला, वो यह result आए था, minus के 1 by 13, 2 by 13, minus के 1 by 13, 2 by 13, minus के 3 by 13, minus के 1 by 13, minus के 1 by 13, minus के 1 by 13, minus के 5 by 13, इसका मतलब इसी में सीधियां, 13, 1 by 13 common ले ले, तो result क्या बन जाएगा, minus का 1, 2, minus 1, 2, minus 3, minus 1, minus 1, minus 1, minus 5, और चेक करीए देखी, this side, इसका मतलब left hand side is equal to, क्या आ गई? राइट-hand side आ गई, तो question क्या हो गया आपका, प्रूट, तो प्लीज टेक आ स्क्रीन शोट, आपका आपका, इसकेंड पार्ट क्या था आपका, A inverse का inverse is equal to A, प्रूफ करना था, और आपको पता है, A inverse को आपने क्या लेट कर रहा था? C, तो इसका मतलब गई बन क्या आपका, C inverse is equal to A, और C inverse देखको आपका कहा है, यह राइट, C inverse, 1, minus 2, 1, minus 2, 3, 1, 1, 1, 5, और ध्यान से देखो, यही हमारी A matrix ही, जो starting में, question में given थी, इसका मतलब यह equal to क्या आगया, A, तो कोशन क्या आगया आपका, प्रूब, तो इस टाइब से कोशन काफी लेंग थी था, इस आपका exam में तो नहीं पूछा जाता, it is just only for your practice, to find out the cofactors, adjoints, as well as inverse, तो यह practice based question था, I hope आपको समझा आगया होगा, तो please take a screenshot, और हमने question number 1, to question number 8, each and every part हमने solve कर लिये है, अब हम next lecture में solve करेंगे, question number 9 and onwards, so thank you once again for watching my video from starting to the end, please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel.